नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे वायरल हो रहे एक विज्ञापन की। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, एक विज्ञापन है जो कि आप देख सकते हैं, Uttar Pradesh school staff selection board की तरफ से ये जारी हुआ है। और कई अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि क्या ये सही है या नहीं है, क्योंकि इसके अंदर भर्ती तो बम्पर दे रखी है, मगर उन्हीं में बहुत सारी चीज़ें विज्ञापन में ही ऐसी गलतियां हैं जिससे लग नहीं रहा है कि ये जो विज्ञापन है ये ओरिजिनल है। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को सचेत करना चाहूँगा कि अभी आपको इसके लिए आवेदन नहीं करना है, ठीक है। अगर इसकी सत्यता की पुष्टि होगी तो मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए आप इसके लिए आवेदन ना करें। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ क्या है ये। इसमें आप देख रहे होंगे कि टीचरों के बहुत सारे पद निकले हुए हैं इस समय पर, हिंदी हो, इंग्लिश हो, गणित हो। इसके अलावा जो टीचर भर्ती है उसके साथ में जो है मैनेजमेंट स्टाफ की भर्ती के लिए भी है, अकाउंटेंट की है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, कैशियर है, मैनेजर है। आप देखेंगे इसमें ईडब्ल्यूएस के जो कोटा है उसके बारे में बात ही नहीं की गई है, जबकि आपको पता है कि अब यूपी में जो भी भर्ती आती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उसमें मेंशन होती है। इसके अलावा जो इसमें शैक्षिक योग्यताएं बताई गई हैं दोस्तों, वो ग्रुप में बता दी गई हैं। अब जैसे कि मान लीजिए कि अगर किसी को कंप्यूटर ऑपरेटर या अकाउंटेंट के लिए आवेदन करना है तो उसकी शैक्षिक योग्यता इसमें बताई ही नहीं गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें बता रखा है स्कूल कॉलेजेस टीचर, यानी कि टीचर्स के बारे में बता दिया, स्कूल कॉलेज मैनेजमेंट स्टाफ, तो यहाँ पर यह बता रखा है कि 45% स्नातक और बस इतना बता रखा है। तो इतने पे क्या बिना टाइपिंग के कंप्यूटर ऑपरेटर कोई लिया जा सकता है? उसी तरीके से ग्रुप डी फोर्थ क्लास यहाँ पर बारहवीं के लिए मांग रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर, और यहाँ पर आप ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश स्कूल स्टाफ, यहाँ सिलेक्शन बोर्ड होना चाहिए था, यहाँ पर स्पेलिंग वर्तनी में दिक्कत है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके की बहुत सारी इसमें वर्तनी में भी दिक्कत है। तो अभी आप इसके लिए आवेदन ना करें, क्योंकि आपको पता होगा कि समय समय पर इस तरीके के फर्जी नोटिफिकेशन जारी होते रहते हैं और उसमें कई अभ्यर्थी जो हैं वो अपने पैसे गंवा देते हैं, ठीक है दोस्तों। वैसे मैं आप लोगों से कभी नहीं कहता हूं कि वीडियो को शेयर करें या फिर वायरल करें, मगर क्योंकि इस तरीके का वीडियो जो है कई लोगों के पैसे इसमें डूब सकते हैं, तो इसलिए अगर आप चाहें तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप केरियर गाइडेंस के लिए सीधे मुझसे फ़ोन पर बात करना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तरीका बताया गया है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।